हेलो बच्चों, आज हम बात integration की करने जा रहे हैं, एक्सरसाइज 7.2 NCERT की। Integration by Substitution, प्रतिस्थापन द्वारा और समाकलन। ये इसकी पहली एक्सरसाइज जो पहले के 13 क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं, इसका मेथड भी हम बता चुके हैं, इसको आप देख लीजिएगा, हम डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे, उसको देख लीजिएगा। आज हम 14 क्वेश्चन से स्टार्ट करने जा रहे हैं। देखिए यहाँ बताया गया था कि इंटीग्रल का मतलब होता है as it is, as it is फार्मूले जो मालूम है उसी का इंटीग्रल हम कर सकते हैं। अगर उसकी जगह कोई और आ गया तो उसका इंटीग्रल हम नहीं कर सकते, हमको कुछ मानना पड़ेगा। दूसरा ये बताया गया था कि भाई कोई ऐसा फंक्शन जिसका इंटीग्रल होता ही नहीं तो उसको कुछ एज्यूम करना पड़ेगा। शर्त यह है कि उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। इसकी पहले एक्सरसाइज देख जरूर लीजिएगा। जैसे इसका फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, फोर्टीन्थ कहता है integral one upon x log x whole to power m d x. अब सबसे बड़ी दिक्कत है कि लॉग का इंटीग्रल होता नहीं, तो जिसका इंटीग्रल नहीं होता उसको टी मानना पड़ेगा, उसको कुछ मानना पड़ेगा। अब उसको चुनौती तो आपने दे दी कि निकल बाहर, मैं तो उसको टी मानता हूं, लेकिन वो जब बाहर निकलेगा तो उसका डिफ्रेंसिएशन होता है वन अपान एक्स, और वन अपान एक्स यहां प्रेजेंट है तभी आप टी मानिएगा। तो हमने क्या किया, लॉग एक्स को टी मान लिया, let log x is equal to t. तो इसके बाद चूंकि हमको यहां पर टी के फॉर्म में हमने मान लिया है, ये x के रेस्पेक्ट में integration है और t के रेस्पेक्ट में करना पड़ेगा, तो इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो log x का डिफ्रेंशिएशन वन बाई एक्स, और जहां भी x के फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करते हैं वहां क्या लिखते हैं, dx is equal to dt। Actually हम कर ये रहे हैं, इसको x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। तो यहां पर हो जाएगा वन बाई एक्स, ये हो जाएगा dt by dx, और जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये चीज आएगी। तो इस स्टेप को ओमिट कर दिया जाता है, ये मत लिखिए, जहां x के फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करेंगे वहां dx लिखेंगे और जहां t के करेंगे वहां dt लिखेंगे। तो dx की वैल्यू क्या हो जाएगी, x dt। इसका नाम मैंने दिया है i, ये मेरी आदत है, i आप भी मानिएगा। So i is equal to value रखिए उठा करके, देखिए dx की वैल्यू क्या है, x dt। इस x को मैंने कुछ माना नहीं, इसको मत छेड़िएगा। Log x को आपने t माना है तो ये t की पावर m हो जाएगा, x x cut गया तो ये क्या हो गया, i is equal to integral, ये नीचे t की पावर m है, क्योंकि हम पावर में जो इंटीग्रल जानते हैं x to power n का इंटीग्रल हम जानते हैं, डिनोमिनेटर से ऊपर इसको ले जाओ तो आएगा t की power minus m plus c, अरे क्या कर रहा हूं सॉरी, t की power minus m d t, इसको इंटीग्रल कर दो तो t की power minus m plus one upon minus m plus one plus c, c is a constant of integration, ये बताया गया है क्यों ऐड करते हैं। टी की वैल्यू रख दो उठा करके तो आएगा log X to power minus m plus one upon minus m plus one plus c. तो ये आपका इंटीग्रल, ये फोर्टीन क्वेश्चन है, समझ में आ गया होगा, बहुत टेक्निकल चीज नहीं है। जो दिक्कत क्रिएट करे उसको टी मान लीजिए, शर्त यह है कि उसको चुनौती आपने दी है, निकल बाहर, वो निकल आएगा तो उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। फिफ्टींथ कहता है I is equal to integral of x upon nine minus four x square d x. देखिए डिनोमिनेटर का इंटीग्रल नहीं होता है, वन अपान एक्स का होता है केवल, हाँ, और इनवर्स वगैरह में होते हैं, वो बात की बात है। देखिए एक्स स्क्वायर का अगर हम टी मानते हैं तो डिफरेंशिएशन टू एक्स होता है और एक्स प्रेजेंट है, टू तो कांस्टेंट है, कोई दिक्कत नहीं, इधर उधर मर्ज हो जाएगा। देखिए जब एक्स स्क्वायर को टी मानेंगे तो हमने बताया था जो उसका कोफिशिएंट होता है, गुणांक, वो भी लिया जाएगा, और कोई ऐसी चीज प्लस माइनस में जिसका डिफरेंशिएशन जीरो हो जाता है वो भी उसके साथ ले लीजिएगा। यानी लेट नाइन माइनस, ये नाइन है, सॉरी जी नहीं है, nine minus four x square is equal to t. अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो नाइन का जीरो हो गया, इसका क्या हो जाएगा माइनस एट एक्स, और जहां एक्स के फंक्शन का वहां डी एक्स, यहां डी टी, तो डी एक्स की वैल्यू क्या आ गई minus d t upon eight x. तो ये तो डी एक्स निकल आया, रखो यहां पर। So I is equal to, देखो एक्स को हमने कुछ माना नहीं है, एक्स को मत छेड़िए आप, इस पूरे को टी माना है। आप चाहे तो एक्स डी एक्स एक साथ निकाल सकते हैं, लेकिन आप चाहे डी एक्स निकाल दीजिए, कैलकुलेशन गड़बड़ नहीं होना चाहिएगा। तो आएगा minus d t upon eight x, ये एक्स एक्स कट गया, माइनस बाहर हो गया, वन बाई एट बाहर हो गया, और वन बाई टी का integral log t plus c, तो minus one by eight log t की वैल्यू क्या है nine minus four x square, तो nine minus four x square plus c. तो this is fifteenth question number. Next देखिए, बस रैंडमली करते जाओ और कुछ नहीं है। जो स्टैंडर्ड फार्मूले हैं उसमें x की जगह और कुछ माना जाएगा तो वो माना जाएगा, उसको t माना जाएगा। शर्त यह है कि उसको चैलेंज देने के पहले यह समझ लीजिएगा कि जब उसको t मानोगे तो उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए, बस इतना दिमाग में आना चाहिए, ठीक है। अब देखिए इसका क्वेश्चन नंबर सिक्सटींथ क्या कह रहा है। सिक्सटींथ क्वेश्चन कह रहा है I is equal to integral of e to power two x plus three. आप कहेंगे भाई इंटीग्रल तो e to पावर x का होता था, e to पावर x का होता था, ये x होना चाहिए था, है नहीं, तो मान लीजिए t इसको जो x होना चाहिए था कुछ और है तो वो जाएगा वहां से। तो हमने टू एक्स प्लस थ्री को क्या माना, t, इसको डिफ्रेंशिएट करो, टू एक्स का टू, एक्स का वन होता है इंटू डी टी, तो डी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, half d t, d x निकल आया, रख दो। सो इसलिए I is equal to integral e to power t और into half d t, half बाहर हो जाएगा और ई टू पावर टी का integral e to power t होता है, आप जान चुके हैं, टी का मान रख दो तो क्या आएगा, half e to power t बोले तो two x plus three plus c, इस प्रकार से लिखेंगे। ये this is sixteen question number. Seventeenth देखिए क्या कह रहा है, सेवनटीन्थ कह रहा है I is equal to integral of x upon e to power x square. देखिए एक तो ई टू पावर एक्स का इंटीग्रल होता है, लेकिन वो होना कहां चाहिए, न्यूमरेटर में, ये तो नीचे लिखा हुआ है, तो पहले इसको ऊपर शिफ्ट कर दूं तो आएगा e to power minus x square into x d x. आप कहेंगे साहब ये एक्स होना चाहिए, एक्स होना चाहिए, है नहीं, और जो एक्स नहीं है कुछ और है तो वो टी माना जाएगा, तो हमने पूरी पावर को टी मान लिया। Let minus x square is equal to t, तो इसका डिफ्रेंसिएशन क्या आएगा, माइनस का two x d x is equal to d t. चाहो तो पूरा एक्स डी एक्स एक साथ ले सकते हो, कैलकुलेशन में आपको थोड़ा सा सहूलियत होनी चाहिए। X d x is equal to minus का हाफ डी टी, तो डायरेक्ट इसको माइनस हाफ डी टी कर सकते हैं। तो क्या आएगा, I is equal to integral e to power t और माइनस हाफ डी टी, तो माइनस हाफ बाहर कर दो और ई टू पावर टी का integral e to power t plus c, t का मान रख दो minus one upon two e to power t की वैल्यू क्या है, minus x square plus c. तो चाहो तो ई टू पावर वन अपान में कर दो, या यही आपका आंसर हो गया। एटीन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, एटीन्थ क्वेश्चन कह रहा है I is equal to, फिर हम बता दें जो दिक्कत क्रिएट करे उसको चैलेंज दो, गेट आउट, निकल बाहर। लेकिन वो निकल तो आएगा, गुस्से में आएगा, तुमने ऐसी तैसी कर दी, तो उसका डिफ्रेंसिएशन ढूंढ लीजिएगा पहले से। E to power tan inverse x upon one plus x square, differentiation आपका तैयार होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, upon one plus x square d x. देखो दिक्कत तो ई टू पावर कर रहा है, तो अगर मैं टेन इनवर्स एक्स को मानूं टी तो इसका डिफ्रेंसिएशन होता भी है one upon one plus x square, तो किसको टी मानेंगे, let tan inverse x is equal to t, differentiation one upon one plus x square d x is equal to d t. या तो इस पूरे को डी टी कर दो, या अगर दिक्कत हो तो डी एक्स की वैल्यू निकाल लो, one plus x square d t रख दो उठा करके यहां। So I is equal to ये हो गया ई टू पावर टी, इसको आपने कुछ माना नहीं है, और ये ऊपर हो गया one plus x square d t, ये कट जाएगा, तो ई टू पावर टी का integral e to power t plus c, t का मान रख दो e to power tan inverse x plus c.
ये आपका पहले एक्सरसाइज जरूर देख लीजिएगा और जो उसका कंसेप्ट बताया गया था तब समझ में आएगा। और डिफ्रेंसिएशन क्लियर होना चाहिए। हाँ, अगर डिफ्रेंसिएशन गड़बड़ है तो फिर नहीं कर सकते आप। आप किसी चीज को टी मानने के पहले उसका आपको उसकी फील्डिंग फिट करनी पड़ेगी कि भाई उसको उसका डिफ्रेंसिएशन जो है वही उसको झेल सकता है। जरा नाइनटीन क्वेश्चन अपने आप पहले लगाइए, दिमाग लगाइए, तब आएगा वो। देखिए नाइनटीन्थ क्वेश्चन क्या कहता है, nineteenth question, I is equal to integral of e to power two x minus one upon e to power two x plus one d x. एक लफड़ा यहां पर है। देखिए अगर मैं इसको t मानता हूं, क्योंकि डिनोमिनेटर दिक्कत करता है, तो e to power two x का differentiation e to power two x होता है, लेकिन वन नहीं हटेगा। अगर मैं इसको अलग अलग कर दूं, इसके अपान इसके, इसके अपान इतना कर दूं, तो ये तो हो जाएगा, लेकिन ये वन का नहीं हो पाएगा। तो अब क्या करें, इसे थोड़ा टेक्निक देखिए, ऊपर नीचे e to power x से डिवाइड कर दूं, तो ये ऊपर क्या बचेगा, e to power x minus e to power minus x upon e to power x plus e to power minus x. ये हमने डिवाइड कर दिया, इतना करना पड़ेगा। अब नीचे वाली चीज को देखो, न्यूमरेटर दिक्कत नहीं करता है, न्यूमरेटर के डिफरेंशिएशन integration मेरे पास होते हैं, डिनोमिनेटर दिक्कत करता है। तो मैंने क्या किया, इसको t मान लिया, e to power x plus e to power minus x को हमने मान लिया t, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, e to power x का डिफ्रेंशिएशन e to power x और e to power minus x का minus e to power minus x, उसके साथ dx is equal to d t. अगर पूरा पूरा एक साथ देखें तो ये पूरा dt लिखा हुआ है, तो डायरेक्ट कर दीजिए, काहे को dx निकालोगे। So I is equal to ऊपर हो गया dt और नीचे हो गया t, तो इसका इंटीग्रल क्या होता है, log t, log t plus c, t का मान रख दो तो log t क्या है, e to power x minus e plus e to power minus x plus c. इस प्रकार से इसको लगाएंगे, बेस यहां पर ही होगा, ये तो आपको मालूम होगा। ट्वेंटियथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, ट्वेंटियथ कह रहा है, ट्वेंटियथ सेम है, नीचे वाली चीज को टी मानेंगे, उसका डिफरेंशिएशन ऊपर प्रेजेंट है। देखिए ट्वेंटी वन क्वेश्चन, जरा सावधान, ट्वेंटी वन क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, ये कह रहा है I is equal to integral of tan square two x minus three. देखिए एक चीज दिमाग रखिएगा कि ऐसा नहीं कि आपने कहा भाई एंगल एक्स होना चाहिए तो उसको टी मान लीजिए, चलिए हम इसको टी मान ले रहे हैं, लेकिन टेन स्क्वायर का इंटीग्रल नहीं होता।
हाँ, टेन स्क्वायर का एक रिश्तेदार सेक स्क्वायर होता है, उसका इंटीग्रल होता है, सेक स्क्वायर एक्स का टेन एक्स होता है। तो पहले इसको सेक स्क्वायर में कन्वर्ट करो, जो इंटीग्रेबल नहीं है उसका कोई रिश्तेदार जो इंटीग्रल हो जाए उसको टी मानना पड़ता है या उसके फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है। टेन स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, सेक स्क्वायर एक्स यानी sec square two x minus three minus one, ये लिखेंगे, तब इसको अलग अलग इंटीग्रेट करेंगे। अब आप कहेंगे साहब इसको टी मान ले तो क्या दिक्कत है, मान लीजिए कोई दिक्कत नहीं है, इसको टी मान लो तो टेन स्क्वायर टी आएगा, फिर वो इंटीग्रेट नहीं होगा तो उसको सेक स्क्वायर टी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब इसको अलग अलग करिए तो ये sec square two x minus three का अलग इंटीग्रल हो जाएगा और माइनस वन का अलग इंटीग्रल हो जाएगा। वन का इंटीग्रल हम जानते हैं एक्स होता है, इसका नहीं होता क्योंकि सेक स्क्वायर एक्स होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, टू एक्स माइनस थ्री को टी मानेंगे तो इसका differentiation two d x is equal to d t, तो d x is equal to half d t रख दो। सो I is equal to, ये हाफ बाहर हो गया, ये आ जाएगा sec square t, d t अलग हो जाएगा, और वन का तो एक्स होता है, इसको काहे छेड़े, सेक स्क्वायर टी का इंटीग्रल क्या होता है, टेन टी, तो यहां लिखेंगे तो आएगा हाफ, इसका हो जाएगा टेन टी और minus x plus c, t का मान रख दो हाफ टेन टी बोले तो two x minus three minus x plus c. तो इस प्रकार से ये इंटीग्रल ट्वेंटी वन होगा। ट्वेंटी टू लगभग लगभग यही क्वेश्चन है, जरा ट्वेंटी टू देखिएगा, देखने से मालूम हो जाएगा कि ट्वेंटी टू का आधा पार्ट हम बता चुके हैं। देखिए ट्वेंटी टू क्या कह रहा है, I is equal to integral of sec square seven minus four x. हम जानते हैं सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल होता है, लेकिन यहां एक्स होना चाहिए। देखो ऐसे क्वेश्चन है, ये एक्स होना चाहिए, इसको टी मान लीजिए, आ जाएगा, अपने आप करिएगा इसको। ट्वेंटी थ्री देखिए, डिफरेंशिएशन क्लियर होना चाहिए तभी आप इसको लगा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। और जैसे जैसे इंटीग्रल आगे बढ़ेगा वैसे वैसे आपका कॉम्प्लिकेशन बढ़ेगा, ये समझ लीजिएगा। क्योंकि टफ तो नहीं कहेंगे, लेकिन डायरेक्ट टेक्निकल थोड़ा इंटीग्रल होता है, ये ध्यान रखिएगा। I is equal to integral of sine inverse x upon under root one minus x square d x. ठीक है, पहली बात तो इनवर्स फंक्शन का इंटीग्रल नहीं होता, यानी साइन इनवर्स एक्स का इंटीग्रल नहीं होगा। तो आप क्या करें, इसको टी मान लें, टी तो मान लिया, इसको बाहर निकाल लिया, बाहर निकल आया, तो इसका differentiation one upon root one minus x square present है, इसलिए हम टी मानेंगे। तो हमने मान लिया let Sine inverse x is equal to t, इसको डिफ्रेंशिएट करो, one upon under root one minus x square d x is equal to d t. अगर ध्यान से देखें ये पूरा, ये पूरा क्या लिखा है, ये डी टी लिखा हुआ है। So I is equal to direct लिख सकते हैं आप, और बहुत ज्यादा दिक्कत हो तो डी एक्स निकाल लीजिएगा। अगर दिक्कत हो रही कैलकुलेशन में तो ऐसा करिए, आप मत करिए इसको, इसको मैं निकाले दे रहा हूं क्योंकि ऐसा कैलकुलेशन करने में बहुत लोगों को दिक्कत होती है। देखिए इसको लिखा रहने दो, इसको मत छेड़िए आप। देखिए यहां से dx की वैल्यू क्या निकलेगी, under root one minus x square d t, रखो यहां पर। So I is equal to integral, देखो साइन इनवर्स एक्स को आपने टी माना है, कोई बात नहीं, इसको आपने कुछ नहीं माना है, इसको लिखा रहने दीजिए उठा करके, under root one minus x square, और dx की वैल्यू क्या आ रही है, under root one minus x square d t, ये कट जाएगा तो आएगा integral t d t. T का इंटीग्रल क्या होता है, टी की power two upon two plus c, t का मान रख दो तो साइन इनवर्स एक्स का whole square upon two plus c, तो ये कर सकते हैं। यानी कि जब आप t मान लेते हैं तो पहली शर्त यह है कि पूरा का पूरा फंक्शन t के फॉर्म में होना चाहिए, कोई भी x का फंक्शन वहां नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। कहां से हटाना है ये आप जानिए, लेकिन हटना चाहिए वो। देखिए ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन पहले आप अपने आप लगाइएगा, क्योंकि नेट का एक बढ़िया तो इस्तेमाल है कि भाई हमें कोई चीज नहीं समझ में आती हम देख सकते हैं, लेकिन बहुत दिक्कत जो होती है कि हम पूरा का पूरा दिमाग उसी से ले लेते हैं। I am not apply, I am not going to apply my brain, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। देखिए ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है I is equal to integral of two cos x minus three sine x, two cos x minus three sine x upon six cos x plus four sine x, six cos x plus four sine x. देखिए वैसे तो आगे जब बढ़ेंगे आप तो इसके अलग-अलग मेथड्स भी होंगे, लेकिन फिलहाल तो दिक्कत कर रहा है डिनोमिनेटर। इसको t मान लीजिए और इसका डिफरेंशिएशन ऊपर प्रेजेंट दिख रहा है हमको, सिक्स कॉस एक्स का माइनस का सिक्स साइन एक्स और फोर साइन एक्स का प्लस का four cos x, two common ले लेंगे तो यही चीज आ जाएगी। तो आप पूरे डिनोमिनेटर को six cos x plus four sine x को टी मान लो, इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, minus six sine x plus two cos x, sorry four cos x, बाहर हो गया d x is equal to d t. अब चूंकि न्यूमरेटर में ये पूरा का पूरा एक साथ बंच लेके आओ, यहां से आप ले लो टू कॉमन, ये पहले कर दो, पॉजिटिव है तो ये बचेगा टू कॉस एक्स और माइनस का three sine x d x is equal to d t. आपको यही चीज चाहिए तो टू को उधर शिफ्ट कर दो, तो two cos x minus three sine x d x is equal to half d t, यानी इसको क्या ले सकते हैं आप, हाफ डी टी रख दो उठा करके value. So I is equal to integral ऊपर हो जाए, ये हाफ बाहर कर दो, ऊपर हो गया डी टी, नीचे हो गया टी, वन अपान टी का लॉग टी होता है, हमने पढ़ा है log t plus c, t का मान रख दो हाफ लॉग टी की वैल्यू क्या है six cos x, six cos x plus four sine x plus c. Answer ये आ भी सकता है, आंसर ये नहीं भी आ सकता है। कैसे? देखिए अगर यहां से टू कॉमन ले लिया जाए तो लॉग टू अलग हो जाएगा और वो कांस्टेंट में मर्ज हो जाएगा, तो, तो ऐसे आंसर यही आएगा। अब आते हैं twenty fifth and twenty six question number. हमने इस वीडियो में चूंकि इसमें थर्टी नाइन क्वेश्चंस थे और एक साथ उनतालीस उनतालीस क्वेश्चन झेल पाना थोड़ा स्टूडेंट, आज के स्टूडेंट की दिक्कत है, वरना पहले कुछ ज़्यादा अच्छे स्टूडेंट हुआ करते थे, हैं आज भी अच्छे, लेकिन थोड़ा समय कम देते हैं पढ़ाई में, इसलिए हमने थर्टीन थर्टीन के तीन वीडियो बनाए हैं। ये दूसरा वीडियो हमारा है। ट्वेंटी फाइव देखिए क्या कह रहा है, ट्वेंटी फाइव कह रहा है I is equal to integral one upon cos square x, cos square x one minus tan x to the whole square. अब देखिए दिक्कत कौन कर रहा है, आप कहेंगे पूरा खानदान डिनोमिनेटर में है, पूरा ही दिक्कत कर रहा है, लेकिन एक चीज दिख रही है कि अगर मैं टेन को टी मानता हूं तो इसका डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर एक्स होता है और कॉस स्क्वायर ऊपर जाएगा तो सेक स्क्वायर में कन्वर्ट हो सकता है, यानी इसको लिखा जा सकता है सेक स्क्वायर एक्स ऊपर और ये आएगा वन माइनस टेन एक्स का होल स्क्वायर। आप इसको टी मान लो पूरे को, वन माइनस टेन एक्स को टी मान लिया हमने, ये लेट कर लिया हमने, तो इसका differentiation minus sec square x d x is equal to d t. तो देखिए चूंकि ऊपर sec square x d x है तो direct sec square x d x निकालो, माइनस डी टी रख दो, so I is equal to integral minus बाहर कर दो d t upon t square, इसको ऊपर ले जाओ, माइनस टी की power minus two d t. अब आप कहेंगे साहब वन अपान टी स्क्वायर का तो लॉग टी स्क्वायर होता, जी नहीं, नीचे पावर सिंगल होनी चाहिए तब होगा लॉग, अदरवाइज ऊपर शिफ्ट करना पड़ेगा। तो माइनस टी की power minus two plus one upon minus two plus one plus c, तो माइनस टी की power minus one upon minus one plus c, ये माइनस प्लस हो जाएगा, ये वन अपान टी हो जाएगा। तो टी का मान रख दो, वन अपान टी बोले तो one minus tan x plus c. तो this is question number twenty fifth. छब्बीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? छब्बीसवां कह रहा है I is equal to integral of cos under root x upon under root x d x. देखिए दिक्कत कौन कर रहा है? आप कहेंगे कॉस एक्स का इंटीग्रल होता है, कॉस एक्स का होता है, एक्स के रूट एक्स है, ये दिक्कत कर रहा है, इसको टी मानो। पहले let root x is equal to t, root x बोले तो एक्स पावर हाफ, इसको डिफ्रेंशिएट करो तो half x power minus half d d x is equal to d t. Minus half मतलब क्या होता है, अपान में अंडर रूट एक्स आएगा, d x is equal to d t, तो डी एक्स की वैल्यू क्या निकलेगी, two under root x d t, रख दो उठा के वहां पर। So y is equal to, देखिए कॉस टी हो जाएगा अपान अंडर रूट एक्स और डी एक्स क्या आएगा, two under root x d t, root x cut गया, टू बाहर कर दो, कॉस टी का इंटीग्रल क्या होता है, साइन टी, तो two sine t plus c, t का मान रख दो तो two sine under root x plus c. तो ये तेरह क्वेश्चन हैं, इन्हें कर लीजिएगा। नेक्स्ट सब more questions are left, that will be next video. Okay, thank you.